नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा Lockdown का समय चल रहा है और ऐसे में बहुत सारे लोग किसी अन्य राज्य में फंस गए हैं। ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार ने एक नया पोर्टल लॉन्च किया है उनको उत्तर प्रदेश में लाने के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी कहीं फंस गए हैं और उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और उत्तर प्रदेश राज्य में आना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं कंप्लीट प्रोसेस बताऊँगा कैसे आपको मोबाइल से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है, जिससे उत्तर प्रदेश सरकार आपको जल्द से जल्द यहाँ पर स्पेशल ट्रेन के माध्यम से घर पर आ सके, घर पर लाया जा सके। तो दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बात करेंगे कि मोबाइल से आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, जो उत्तर प्रदेश ने यहाँ पर Jansunwai नाम से पोर्टल शुरू किया और इस पर आपको प्रवासी रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन शुरू किया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने के पहले मैं बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, साथ में वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाकर आपको एक एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। Jansunwai के नाम से एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा, इसको देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर लेना है और आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर Jansunwai एप्लीकेशन इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली इसको अलाउ कर लेना है। यहाँ पर अलाउ पे क्लिक करके अलाउ कर लेना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर कुछ डिटेल देना है, जैसे कि आपको सबसे पहले अपना नेम इंटर कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर फादर्स नेम और इसके बाद अपना एक ईमेल आईडी इंटर कर लेना है और एक मोबाइल नंबर आपको इंटर कर लेना है। तो चलिए ये डिटेल इंटर कर लेते हैं यहाँ पर। तो देख सकते हैं यहाँ पर सारा डिटेल मैंने इंटर कर लिया। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे और आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ साइन अप का। तो सिंपली आपको इस साइन अप पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए साइन अप पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा और आपके यहाँ पर मोबाइल पर ओटीपी भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली आपको जो ओटीपी भेजा गया है वो ओटीपी यहाँ पर इंटर कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है। इस ओटीपी को आपको सिंपली यहाँ पर इंटर कर लेना है। तो चलिए ओटीपी इंटर कर लेते हैं। ओटीपी जैसे आप इंटर करके यहाँ पर नीचे सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का पेज आएगा और आपको यहाँ पर अपना लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट करना है। दो है यहाँ पर, इंग्लिश या हिंदी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं हिंदी लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप हिंदी सेलेक्ट करेंगे आपके सामने ऐसा पेज आएगा। यहाँ पर फिर से आपको अलाउ पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपके सामने देख सकते हैं इस प्रकार से कुछ पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे नीचे आपको देख सकते हैं यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन आपको मिल जाए प्रवासी पंजीकरण। तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक करना है, प्रवासी पंजीकरण पे आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन दिखेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन आपको मिल रहा है यहाँ पर उत्तर प्रदेश से अन्य राज्य में जाने हेतु है और जो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर मिला है अन्य राज्यों से उत्तर प्रदेश में आने हेतु है। तो अगर आप अन्य राज्य से उत्तर प्रदेश में आना चाहते हैं तो सिंपली आपको दूसरे नंबर के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। चलिए जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना एक मोबाइल नंबर इंटर कर लेना है, देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक कैप्चा कोड आपको दिख रहा है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिलअप करके आपको ओटीपी भेजे पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए इतना डिटेल इंटर कर लेते हैं, इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पर ले चलते हैं। तो चलिए दोस्तों जैसे आप ओटीपी भेजे पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर ओटीपी भेज दिया जाएगा और वही ओटीपी आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ओटीपी का ऑप्शन आ जाएगा, इसमें आपको इंटर कर लेना है और यहाँ पर नीचे आपको सबमिट करे का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको सबमिट करे पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए सारा डिटेल मैंने इंटर कर लिया है, यहाँ पर सबमिट करे पे क्लिक करते हैं। तो सबमिट करे पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ऊपर यहाँ पर शो रहा है अन्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश में आने हेतु आवेदन पत्र ये है कोविड नाइन्टीन के अंतर्गत, जो कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया। तो चलिए देख लेते हैं कैसे आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला जो ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है आपको, यहाँ पर आपको यात्रा की श्रेणी सेलेक्ट करना है। तो चलिए यात्रा की श्रेणी में सेलेक्ट करना है, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। देख सकते हैं सबसे पहला जो ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है आपको प्रवासी श्रमिक, दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर छात्र और तीसरा ऑप्शन है तीर्थयात्री और पर्यटक। तो जो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको प्रवासी श्रमिक के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करके बताता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिंपली आपको अपना नेम इंटर कर लेना है, जो भी आपका नेम है अपने आईडी कार्ड से आपको अपना नेम इंटर कर लेना है। इसके बाद नीचे आएंगे, आपको अपना एज इंटर कर लेना है, जो भी जितनी भी आपकी एज है आयु है आपको इंटर कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जेंडर है जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए। मोबाइल नंबर आपका ऑलरेडी यहाँ पर शो हो रहा है, ईमेल आईडी आप चाहे तो इंटर कर सकते हैं, नहीं तो कोई कंपलसरी नहीं है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको अपना एक पहचान पत्र आइडेंटिटी कार्ड आपको चूज कर लेना, सेलेक्ट कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कई सारे डॉक्यूमेंट का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आधार कार्ड का ऑप्शन है, इसके अलावा driving licence, PAN card, voter ID, इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं, यहाँ पर दे सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर वोटर आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ। जो भी डॉक्यूमेंट आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको उसका नंबर देना होगा, उसका नंबर यहाँ पर आपको इंटर कर लेना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं अपनी जो है वोटर आईडी का नंबर इंटर कर लेता हूँ। आप अपने डॉक्यूमेंट का अगर आधार कार्ड देंगे तो आधार कार्ड का नंबर इंटर कर लेंगे। चलिए इसके बाद नीचे आएंगे और आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑप्शन एक मिल रहा है यहाँ पर कि आप जो यात्रा कर रहे हैं वो अपने परिवार के साथ करना चाहते हैं। अगर अपने परिवार के साथ करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर आप अकेले हैं तो आपको क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए इसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे और यहाँ पर मोड ऑफ ट्रेवल का यहाँ पर यात्रा का तरीका आपको सेलेक्ट कर लेना है।
इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन है कि आप स्वयं के वाहन द्वारा यात्रा करना चाहते हैं। इसके बाद दूसरा ऑप्शन है जो है सरकार द्वारा सहायता जो है आप चाहते हैं सहायता जो सरकार द्वारा स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है उसके माध्यम से यात्रा करना चाहते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर सकता हूँ कि सरकार के द्वारा जो स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है उसके माध्यम से मैं यात्रा करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपसे कुछ यहाँ पर इंफॉर्मेशन पूछी जाएंगी, जैसे कि आपको यहाँ पर जो है कुछ लक्षण है, जैसे खांसी जुकाम या सर्दी खांसी के लक्षण अगर हैं तो यहाँ पर आपको यस करना है, नहीं तो सिंपली आपको नो कर लेना है। अगर कोई लक्षण नहीं है तो यहाँ पर नो कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपसे दूसरा यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है कि आपको जो है चौ-, पिछले चौदह दिनों के अंदर आपको अधिकारियों द्वारा क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया है। अगर क्वारंटाइन सेंटर में आपको रखा गया तो यहाँ पर यस करना है, नहीं तो सिंपली आपको नो ही कर लेना है। जैसे ही आप नो करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं आपको एड्रेस डिटेल देने को आ जाएगा कि प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर वर्तमान समय में आप जहाँ पर रह रहे हैं, जिस राज्य में यहाँ पर फंसे हैं, जहाँ पर हैं, उसका एड्रेस आपको देना है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं, आपको यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है जिस स्टेट में आप फंसे हुए हैं। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं सभी स्टेट का नेम है, आप कोई भी स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जो है महाराष्ट्र सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको इसके नीचे जस्ट नीचे यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा डिस्ट्रिक्ट का जनपद सेलेक्ट करने का। तो अब आप जनपद को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी जनपद में आप फंसे हुए हैं तो उस जनपद का नेम यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए मैं यहाँ पर पुणे सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन यहाँ पर मिलता है कि आपको फुल एड्रेस जहाँ पर आप हैं अभी फंसे हुए उसका फुल एड्रेस पिन कोड के साथ आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है। चलिए इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन जो आपको मिला है, यहाँ पर आप उत्तर प्रदेश में जहाँ जाना चाहते हैं, जिस पते पर जिस एड्रेस पे जाना चाहते हैं वो एड्रेस आपको यहाँ पर देना है। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं आपको ऑप्शन है कि आप रूरल एरिया में जाना चाहते हैं या अर्बन नगरी या ग्रामीण। तो जो भी आप ग्रामीण क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो ग्रामीण पे टिक कर लीजिए। चलिए इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देख सकते हैं जनपद का ऑप्शन है, तो आपको जनपद यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उत्तर प्रदेश के सभी जनपद यहाँ पर दिखाई देंगे, आपको जिस जनपद में जाना है उस जनपद को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पर मैं जौनपुर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों जस्ट इसके नीचे तहसील का ऑप्शन है, आपको यहाँ पर तहसील पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना तहसील सेलेक्ट कर लेना है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे जो है यहाँ पर ग्राम सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। तो चलिए सबसे पहले तहसील सेलेक्ट कर लेते हैं। थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है। तो चलिए इसके बाद विकास खंड का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर आपको अपना विकास खंड यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। विकास खंड सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने ग्राम पंचायत का नेम सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं सभी ग्राम पंचायत का नेम है, तो जो भी आपका यहाँ पर ग्राम पंचायत है आप अपने ग्राम पंचायत का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों ग्राम आपको अपना ग्राम जो सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ग्राम है। इसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे और आपको यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीट एड्रेस आपको फिलअप करना है, पिन कोड के साथ पूरा पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे, एड्रेस फिलअप करने के बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है, देख सकते हैं। ऑप्शन की बात कर लेते हैं, आप जहाँ पर जाना चाहते हो वहाँ आपको किसी व्यक्ति का, जैसे अपने घर के किसी व्यक्ति का यहाँ पर डिटेल देना है, उनका नेम यहाँ पर इंटर कर लेना है और उनका मोबाइल नंबर इंटर कर लेना है। अपने गार्जियन का या जिनके परिचित में आप जहाँ पर जाना चाहते हैं अपने घर पे, उनका किसी एक पर्सन का आपको यहाँ पर डिटेल देना है। तो चलिए ये डिटेल इंटर करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर शर्तें हैं जिसको आपको मानना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर नंबर एक शर्त जो आपको बताया गया है कि आपको जब वहाँ पर जाएंगे तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो है आपको क्वारंटाइन रह क्वारंटाइन में रहना पड़ सकता है। मतलब कोई ज़रूरी नहीं है मतलब होम क्वारंटाइन चौदह दिनों के लिए किया जाएगा, लेकिन हो सकता है किसी कारण से आपको सरकार द्वारा जो सेंटर बनाए गए क्वारंटाइन वहाँ पर भी रखा जा सकता है। तो आपको ये शर्तें जो है यहाँ पर माननी पड़ेंगी, आपको इस पर टिक करना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना है। इसके बाद तो यहाँ पर जैसे जो दूसरा शर्त यहाँ पर बताया गया है कि आप जहाँ पर अभी निवास कर रहे हो वो कंटेनमेंट जोन के अंतर्गत आता है तो आप नहीं आ सकते। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये भी शर्त आपको यहाँ पर एक्सेप्ट करना पड़ेगा। चलिए इस शर्त पे भी आपको टिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल रहा है, नेक्स्ट ऑप्शन आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कि अभी जो है आप जो भी जानकारी दी है वो सही जानकारी दी है, अगर गलत जानकारी देंगे तो आपके विरुद्ध यहाँ पर कार्रवाई की जा सकती है। तो आपने सही सही जानकारी दिया गया है तो इसको भी आपको एक्सेप्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको देख सकते हैं यहाँ पर आपको सुरक्षित संदर्भ सुरक्षित करें पे क्लिक करना है। लेकिन उसके पहले दोस्तों मैं बता दूं, यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक नोटिस मिल रहा है नोट में कि jansunwai पोर्टल पर जो पंजीकरण कर रहे हैं इसका ये मतलब नहीं है कि आपको यात्रा की अनुमति मिल गई। अभी आपको जो एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं इसको जो है सक्षम स्तर पर जो है आपका यहाँ पर वेरीफाइड किया जाएगा। अगर वेरिफिकेशन के बाद ही आपको यहाँ पर इशू किया जाएगा और यात्रा का आपको अधिकार दिया जाएगा। तो अभी आपको अनुमति नहीं दिया गया है, अभी आपको जो है रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, इसके बाद उसका वेरीफाई वेरिफिकेशन होगा, वेरीफाई करने के बाद ही आपको अनुमति दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर इसके बाद आपको सारा डिटेल फिलअप करने के बाद यहाँ पर सुरक्षित करें पे क्लिक कर देना है और आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा और आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा। अब आपको वेट करना है, जैसे आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर के द्वारा सूचित कर दिया जाएगा और आपको कैसे जाना है वहाँ पर सूचना मिल जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार बड़े आसानी से आप उत्तर प्रदेश में आना चाहते हैं या उत्तर प्रदेश से अन्य राज्य में जाना चाहते हैं तो बड़े आसानी से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सरकार जल्द ही आपको लाने का यहाँ पर प्रयास करेगी। दोस्तों इसके अलावा बता दूं, अगर यहाँ पर एक ऑप्शन था जो शुरू में कि अब अगर आप परिवार के साथ यात्रा कर रहे हैं तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो ये ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर अगर आप अपने परिवार के साथ यात्रा करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं एक ऑप्शन आपके पास यहाँ पर न्यू आ जाता है कि व्यक्तियों की संख्या आपके परिवार में कुल कितने लोग हैं, कितने लोग यात्रा करना चाहते हैं। जैसे अगर यहाँ पर तीन लोग आपके साथ हैं तो तीनों लोगों का यहाँ पर डिटेल देना होगा। डिटेल में देख सकते हैं सबसे पहले आपको उनका नेम और एज और यहाँ पर रिलेशन, जो आवेदक है, जो अप्लाई कर रहे हैं, उनसे रिलेशन क्या है, तो उनका रिलेशन भी यहाँ पर बताना पड़ेगा। माता पिता, पुत्र पुत्री, जो भी रिलेशन है यहाँ पर रिलेशन देना होगा। तो इस प्रकार आप ऐड कर सकते हैं फैमिली मेम्बर अगर आप परिवार के साथ यात्रा कर रहे हैं। तो दोस्तों इस प्रकार बड़े आसानी से आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो भी लोग फंसे हैं उनके पास ये वीडियो पहुंच सके और वो घर बैठे अपने मोबाइल से रजिस्ट्रेशन कर सके, जिससे वो जल्द से जल्द घर आ सके। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।